हे गाइस, स्वागत है कि नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताएंगे कि आप लोग अपने मोबाइल में जब भी इंटरनेट चलाने जाते हैं ना, तो दोस्तों आप लोगों के में बहुत स्लो नेट चलता है, जिससे कि आप लोग काफ़ी परेशान हैं। आप लोग अपने पास आपने अभी तक पुराना मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं वही फोर जी का, लेकिन नेटवर्क जो हमारा है मार्केट में आप लोगों को यहाँ पे फाइव जी मिलना शुरू हो गया है। तो फाइव जी स्पीड में अगर आप लोग भी अपने मोबाइल में नेट चलाना चाहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो आप लोगों को बिना स्किप के लास्ट तक देखेंगे, तभी आप लोग समझ पाएंगे कि आप लोग अपने मोबाइल में नेट का जो स्पीड है उसको कैसे बढ़ा पाएंगे। आज इसी टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो को कंटिन्यू देखना है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो दोस्तों आप लोग अपने मोबाइल में किसी भी कंपनी का मोबाइल में आप लोग चला रहे हो सिम, तो आप लोग Vi कंपनी का हो या आप लोग Airtel से कंपनी का चला रहे हो या Jio कंपनी का चला रहे हो दोस्तों, तो आप लोगों को यहाँ पे जो है फास्ट नेटवर्क मिलने वाला है, जिससे कि एक क्लिक में आप लोग किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे वो ओपन हो जाएगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ध्यान से देखना है, वीडियो को स्किप मत करना है। तो यहाँ पे आपको अपनी सेटिंग पे चले आना, सभी के मोबाइल में एक सेटिंग होती है, इसको ओपन करना है। और जैसे ओपन करेंगे दोस्तों तो पहली सेटिंग आपको मिलेगी नेटवर्क is internet, इस पर क्लिक करना है। और जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों एक बार नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन। अब दोस्तों यहाँ पे हमारा जो पुराना मोबाइल हो गया है, इसमें हमने सिम कभी बहुत दिनों से चला रहा हूँ, इसको मैंने एक बार भी निकाला नहीं है। तो दोस्तों हमारी एरिया के हिसाब से नेटवर्क पकड़ता है, तो जो एरिया का हमारा नेटवर्क होता है वही हमारा पुराना ही नेटवर्क मिल जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर क्या करना, सबसे पहले आप लोगों का अपना जो Jio का नेटवर्क है या आप लोग Vi कंपनी का नेटवर्क है या Airtel कंपनी का नेटवर्क है, तो इसको आप लोगों को क्या करेंगे, आप लोग एक्सिस पॉइंट नेम का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस वाले ए पी एन को थोड़ा सा सेट करना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, आपके पास किसी भी कंपनी का हो, उसके पीछे आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को लिख लेना है फाइव जी, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, इसको ओके कर दिया। और यहाँ पे आप लोगों को ए पी एन पे जाना है, यहाँ पे आपको भी फाइव जी का लेना है। इतना करने के बाद आपको ओके करना है और थ्री डॉट पर जाना है और यहाँ से इसको सेव कर देना है। जैसे सेव करेंगे दोस्तों, अभी तक यहाँ पे जो था आपके में फोर जी होगा या कुछ होगा, यहाँ पे देख लीजिए हमारे में Jio फाइव जी का ऑप्शन आपको मिल गया, या Airtel फाइव जी का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, या Vi फाइव जी का ऑप्शन मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से हमारा जो नेटवर्क है वो चेंज हो गया, तो हमारा बहुत ही फास्ट नेट चलने वाला है। उसके बाद आपको दूसरे नंबर की सेटिंग करने के लिए आपको बैक होना है, ठीक है। और बैक होने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपने जो सिम चला रहे हैं दोस्तों उस सिम को एक बार आपको बंद करके इसको आप लोगों को ऑन कर लेना है। तो दूसरे नंबर की सेटिंग आपको ये करना है ताकि आप लोगों का जो नेटवर्क है वो अच्छे तरीके से रिफ्रेश हो जाए, ठीक है। उसके बाद आपका जो भी नेटवर्क है बहुत ही फास्ट चलने वाला है नेट। अब दोस्तों यहाँ पे तीसरे नंबर की सेटिंग करना है। तो तीसरे नंबर की सेटिंग करने के लिए आप लोगों को फिर से सेटिंग को ओपन करना है और सेटिंग को ओपन करने के लिए आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा सिस्टम सेटिंग, ठीक है। तो सिस्टम सेटिंग पे जाना है और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा रीसेट ऑप्शन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। दोस्तों अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ पे हमारा जो मोबाइल है इसको रीसेट करने को बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे आप लोगों को तीन ऑप्शन मिलेंगे। अगर यहाँ पे erase all data factory reset करेंगे तभी हमारा मोबाइल सारा रीसेट होगा, लेकिन हमें पूरा रीसेट नहीं करना है, हमें तो अपना नेटवर्क रीसेट करना है ताकि हमारा जो नेटवर्क है वो चेंज हो जाए, अच्छी तरीके से फास्ट इंटरनेट चलना शुरू हो जाए। तो यहाँ पे आपको मिलेगा reset wifi mobile is Bluetooth, इस पर क्लिक करके आप लोग अपना जो मोबाइल का नेटवर्क है इसको रीसेट करना। रीसेट करने के लिए आपको मिलेगा रीसेट सेटिंग, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद अपना जो स्क्रीन पर पैटर्न लॉक डाला है वो डालना पड़ेगा, आपकी सेटिंग रीसेट हो जाएगी। तो इतनी तीन सेटिंग मैंने बताई है, अगर तीनों सेटिंग दोस्तों आपने कर ली तो आप लोगों को मैं एक क्लिक करने से आप लोगों का कोई भी एप्लीकेशन होगी ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देना। तो दोस्तों मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।